Welcome everyone, आज का हमारा पाठ है कन्यादान। इसके आज मैं आपको वन लाइनर्स बता रही हूँ। इसमें पहला प्रश्न है, कन्यादान किसकी कविता है? यह ऋतुराज की कविता है। माँ बेटी को कौन सा पाठ पढ़ाना चाहती है? माँ बेटी को जीवन के यथार्थ का पाठ पढ़ाना चाहती है, यानी कि जीवन की सच्चाई का पाठ पढ़ाना चाहती है। एक माँ की अंतिम संपत्ति क्या होती है? अंतिम पूंजी यहाँ पर माँ की पुत्री होती है, तो उत्तर है पुत्री। बेटी स्वभाव से कैसी थी? बेटी का स्वभाव भोला भाला था, सीधा साधा सा था, तो इसका उत्तर है भोली भाली। प्रश्न है, वह किसकी ऊंच नीच को नहीं समझ पाती थी? वह दुनियादारी की ऊंच नीच को नहीं समझ पाती थी। प्रश्न है, भारतीय समाज में लड़की का दान से क्या तात्पर्य है? लड़की का दान होता है कन्यादान, यानी कि लड़की का विवाह जो कर दिया जाता है उसे कन्यादान कहा जाता है। पाठिका किसे कहा गया है? पाठिका यहाँ पर लड़की को कहा गया है। लड़की को क्या करना नहीं आता था? दुखों की भयानकता को समझना नहीं आता था, यानी दुनिया में जितने भी दुख हैं वो कितने भयंकर हैं उसका लड़की को पता नहीं था। जीवन के प्रतीक क्या हैं? जीवन के प्रतीक हैं आग और पानी। वस्त्र और आभूषण नारी जीवन में क्या है? शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है ये, यानी कि हम जो वस्त्र और आभूषण पर ध्यान ज़्यादा देते हैं वो सब क्या है? ये एक भ्रम है और बंधन की तरह है। लड़की की माँ लड़की से क्या उम्मीद रखती है? लड़की की माँ लड़की से उम्मीद रखती है कि वह घर का काम करेगी, शोषण का शिकार नहीं होगी और अपनी स्वतंत्रता को बनाए रखेगी। लड़की होने से क्या तात्पर्य है? लड़की होने से तात्पर्य है भोलापन, सरलता, कोमलता और समर्पण। कन्यादान कविता में कवि ने कथन को किस शब्द शक्ति के प्रयोग से गहनता और गंभीरता प्रदान की है? यहाँ पर उत्तर आएगा लाक्षणिकता। कन्यादान कविता में कौन सा काव्य गुण विद्यमान है? प्रसाद गुण। कन्यादान कविता में कौन सा काव्य रस प्रयोग किया गया है? शांत रस। कन्यादान कौन सी रचना है? कन्यादान एक कविता है। कन्यादान कविता में शाब्दिक भ्रमों की तरह स्त्री जीवन का बंधन किसे कहा है? वस्त्र और आभूषण को। जैसे वह अंतिम पूंजी हो, इसमें कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार है। वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री जीवन को, इसमें कौन सा अलंकार है? उपमा। माँ पुत्री को किस तरह से रहने को कहती है? सचेत और सजग रहने को कहती है। आग किसके लिए है? आग रोटियां सेकने के लिए है। धुंधले प्रकाश की पाठिका कौन है? धुंधले प्रकाश की पाठिका बेटी है।
माँ ने किसे देखकर ना रीझने के लिए कहा? माँ ने कहा कि चेहरे को देखकर मत रीझना। माँ को अपनी बेटी कैसी पूंजी लगती है? उसे वह अंतिम पूंजी लगती है। कन्यादान कविता में कौन सा छंद है? तो यहाँ पर उत्तर आएगा अतुकांत छंद है। कन्यादान कविता में लड़की को किसकी पाठिका कहा गया है? उपरोक्त सभी की। कन्यादान कविता में माँ को अपनी बेटी कैसी पूंजी लगती है? अंतिम। कन्यादान कविता में लड़की को किसकी पाठिका कहा गया है? धुंधले प्रकाश की। चेहरे पर मत रीझना में इसमें क्या नसीहत है? इसमें नसीहत दिया गया है, यानी शिक्षा दी गई है। आग रोटियां सेकने के लिए है। इस वाक्य का प्रतीक अर्थ क्या है? यथोचित प्रयोग। कन्यादान कविता में प्रामाणिक किसे कहा गया है? दुख। माँ ने अपनी बेटी को किसके रूप में देखा? पाठिका के रूप में। स्त्री के बंधन कौन से हैं? वस्त्र और आभूषण। कवि ने किसको धुंधले प्रकाश की पाठिका कहा है? बेटी को। ये सारे प्रश्न हैं कन्यादान कविता के लिए। इसके अलावा आपको कोई भी प्रश्न पढ़ने हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं आपको वो सब बता दूंगी। Thank you for watching. और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, जिससे आपको सभी क्वेश्चंस या जो भी मैं इसके संबंधित प्रश्नोत्तर बताऊंगी तो उस सभी के नोटिफिकेशंस आपको टाइम पर मिल जाए। Thank you for watching.